अब आपको 13 तर्म दब फाइंड करिया है अब आपको 13 तर्म दब फाइंड करिया है अब आपको कहां तक दी गई है A1, A2, A3 और सारी फाइंड करने A30 तक अब कैसे फाइंड करेंगे यह देखिए AN का फाइंड करना है A2 में लिखेंगे A प्लस में N माइनस में 1 और D ओके यह वाला फाइंड लगाएंगे तो AN हमें फाइंड करना है A हमें 10 दिया गया है और N, N हमें क्या दिया गया है? देखिए N कैसे फाइंड करते हैं? प्रस्ट पर D देखिए 7 में से 10 माइनस करते हैं जब हमारा क्याने करता है D और क्या आएगा? माइनस का 3 ओके N ने हमारा 4 तो देखिए N हो गया हमारा 4 माइनस 1 और यह क्या है D D क्या है हमारी माइनस 3 सोरी N ने तो लास्ट वाले तरम तो कोगे न क्योंकि 13 है लास्ट सोरी, मिस्टेक हो गई इसलिए 10 N लास्ट वाले तरम होगी means 13 13 माइनस 1 और D क्या होगी हमारी माइनस 3 10 A N प्लस में 30 माइनस 1 वन गया करेंगे 29 और मंटिप्लाइ में माइनस 3 ओके तो मंटिप्लाइ करते क्या जाएगा माइनस का 87 प्लस में 10 ओके तो इसको हम ब्रैकेट में लिख दिंगे सेन साइन अडेशन डिफरेंस हाए सब्ट्रेक्शन तो subtraction का हो जाए गई है भाई हाँ से अठके minus का हो जाएगा a n equal to इसमें से इसको minus करेंगे क्याएगा minus का 77 और a n की value क्या गई minus का 77 और को इसर करेक्ट है c बागद ओके, so this was question number second का first part, thanks